ओम शांति। आज एक बहन ने प्रश्न पूछा है कि मुरली कभी भी मिस नहीं करनी चाहिए, क्यों? एक तरह से सुप्रीम सर्जन बाबा ने मेडिसिन के रूप में हमें मुरली दी है और जैसे वो एक एंटीबायोटिक का काम करती है। जैसे कई बीमारियाँ होती है ना, तो डॉक्टर कहते हैं कंपलसरी है ये डोज लेना, और अगर एक दिन भी मिस हो, जैसे टीबी के पेशेंट होते हैं, एक दिन भी दवा मिस होगी तो जो उनका आठ महीने नौ महीने का कोर्स होता है वो कहेंगे फिर से उतने दिन का कोर्स करना पड़ेगा। मुरली भी ऐसे ही, कई बार पुरुषार्थी जीवन में पता नहीं चलता, अलबेलापन के द्वारा माया कहती कोई बात नहीं, मुरली में तो वही वही बातें रिपीट होती है ना, इतना तो हम जान ही गए ना, तो एक दिन मिस नहीं कर, मिस करेंगे तो क्या होगा। लेकिन नहीं, याद रखें संगम युग पर हम संस्कार बना रहे हैं। भगवान परम धाम से आए हमें पढ़ाने और हमने एक दिन उनकी इंसल्ट कर दी। वो हमारे लिए आ रहे हैं, हमें अर्जुन के रूप में उन्होंने स्वीकार किया है, करोड़ों में से कोई आत्मा के रूप में सेलेक्ट किया है, और हम उस दिन मिस कर दें, ये सुप्रीम टीचर की इंसल्ट है। हाँ, फिर भी कोई अर्जेंट कारण होता है तो बाबा कहते पहले से बताओ, निमित्त को भी बताओ, ताकि कोई उपाय मिल जाए, दूसरा साधन मिल जाए। इसलिए बाबा ने सवेरे मुरली, शाम को भी मुरली, और भी कई तरह से ऑप्शन दिए हैं, लेकिन मुरली कभी मिस नहीं होना चाहिए। कुछ बातें हैं जो रोज मुरली में रिवाइज होती है, रिपीट होती है, वो जरूरी है। जैसे हम एक्सरसाइज करते हैं तो कुछ एक्सरसाइज रोज रिपीट होती है। दूसरा, कुछ बातें ऐसी है जो नई भी होती है, बहुत दिनों के बाद रिपीट होती है। बाबा कहते मुझे पता है कि आज तुम्हारे जीवन में क्या-क्या परिस्थिति आने वाली है और उसका समाधान का इशारा मैं सवेरे सवेरे देता हूँ, और उस दिन मिस किया तो बहुत बड़ी मिस्टेक हो जाएगी। इसलिए कई बच्चे इस बात पर ध्यान नहीं देते, अलबेलापन में आ जाते। बाबा कहते महान से महान मूर्ख देखना हो तो यहाँ से यहाँ देखो, और महान से महान भाग्यशाली देखना हो तो यहाँ देखो। भाग्य विधाता ने ये खत भेजा है हम भाग्यशाली बच्चों के नाम, कभी मिस नहीं हो। हम उनका, उनके महावाक्यों का ख्याल, ख्याल करें, उनकी उम्मीदों का ख्याल करें, तो वो हमारी हर तरह से ख्याल करेंगे। ये उनकी गारंटी है। ओम शांति।